फ्रेंड्स, summer सीजन आ चुका है और हम सभी का कंसर्न यही होता है कि बाहर निकलते ही कहीं हमें सनबर्न ना हो जाए, tan ना हो जाए, जिसे कि हटाते हटाते पूरा साल ना निकल जाए और अगेन फिर से summer सीजन ना आ जाए। तो आज का मेरा टॉपिक रिलेटेड है इसी विषय से। मैंने तो वैसे बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं sun tan से छुटकारा पाने के लिए, लेकिन आज मैं बताने वाली हूँ कुछ खास, जिसे देखना आपके लिए है बहुत ज़्यादा ज़रूरी। तो देर किस बात की, वीडियो को शुरू कर लेते हैं। Let's get started. Guys, video को स्टार्ट करने से पहले एक बहुत छोटा सा मेरा रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो और हमारी इस ब्यूटीफुल फैंटास्टिक फैमिली का हिस्सा बन जाओ। सब्सक्राइब करना बड़ा ही इजी है और बिल्कुल फ्री है, तो देर किस बात की, सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जब भी मैं कोई ऐसा वीडियो बनाऊं आपको समय पे नोटिफिकेशन मिल जाए और आप उसे समय पे देख सको। तो चलिए आज का वीडियो शुरू कर लेते हैं। आज के इस वीडियो में मैं मुख्य रूप से बात करने वाली हूं आपसे कि Sunscreen हमारे स्किन के लिए क्यों ज़रूरी है। Sunscreen को लेकर आप सबके मन में कई सारे सवाल होते हैं और आप सब हमेशा पूछते भी रहते हो मुझे मैसेज करके। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि Sunscreen क्यों लगाया जाता है, Sunscreen लगाने के क्या फ़ायदे हैं, क्या Sunscreen लगाना ज़रूरी है, घर के अंदर Sunscreen क्यों ज़रूरी है, इसे कितनी बार लगाना चाहिए, इसका क्या रिजल्ट होता है और अगर हमने इसे नहीं लगाया तो नज़रअंदाज करने से क्या होता है। तो इन सारे टॉपिक पे गाइस आज मैं आपसे बात करूंगी और आपको एक-एक करके सारे सवालों के जवाब यहाँ पे दूंगी। इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरा आप इसको देखिए ताकि आपको अपने सारे सवालों के जवाब मिल जाए। अब मैंने कई वीडियोज ऐसे भी देखे जिसमें लोग बोल रहे हैं Sunscreen लगाना ज़रूरी नहीं है। वैसे तो डीआईवाई मैं भी बताती हूँ आपको कि आप sun tan को कैसे रिमूव कर सकते हो, उनसे कैसे बच सकते हो, लेकिन इसका मतलब यह बिल्कुल भी नहीं है कि हम Sunscreen ना लगाएं। Sunscreen लगाने के बहुत सारे फ़ायदे हैं और उसको summer सीज़न में तो हम बिल्कुल भी अवॉइड नहीं कर सकते हैं, नहीं तो इतने गहरे sun tan हो जाएंगे, स्किन में sun burn आ जाएगा कि उन्हें छुड़ाते छुड़ाते फिर हमारा पूरा साल बीत जाएगा। तो यह क्यों ज़रूरी है, चलिए मैं आपको बताती हूँ। सवाल नंबर वन, Sunscreen क्यों लगाया जाता है? Sunscreen इसलिए लगाना ज़रूरी है क्योंकि यह हमारी स्किन को टैनिंग से बचाता है। सूरज की किरणों के प्रभाव से स्किन सेल्स को बहुत ही ज़्यादा नुकसान पहुंचता है, जिससे हमारी स्किन पर सन स्पॉट या रंग में बदलाव हो जाता है और यह लाइट से डार्क दिखने लगते हैं। इससे बचने के लिए हमें सही एसपीएफ वाले Sunscreen का चुनाव करना चाहिए।
सवाल नंबर दो, क्या Sunscreen लगाना चाहिए? जी हाँ, बिल्कुल Sunscreen लगाना चाहिए, क्योंकि आप भी नहीं चाहोगे कि आपके स्किन में sun tan हो, sun burn हो। यह हमारे स्किन को टैनिंग से बचाता है। और अभी हाल में ही एक आर्टिकल आया था काजोल का, जिसमें उसने बताया कि किस तरह से उसने अपने स्किन टोन को इम्प्रूव किया है। I don't know कि आर्टिकल कितना सही है, लेकिन हाँ, हम सबने देखा है कि काजोल का जो पहले स्किन टोन था उसमें और अभी के स्किन टोन में कितना ज़्यादा डिफरेंस है। तो हमें भी ट्राई करके देखना तो चाहिए ही, साथ ही धूप से बचाव के लिए Sunscreen का इस्तेमाल बिल्कुल करना चाहिए। Sunscreen एक केमिकल और फिजिकल इंग्रेडिएंट्स का मिक्सचर है और यह हमें टैनिंग से बहुत ज़्यादा बचाता है, तो Sunscreen का इस्तेमाल ज़रूर कीजिए। आप देखते भी होंगे कि सारे खिलाड़ी Sunscreen का इस्तेमाल करते हैं जब भी वे मैदान में उतरते हैं खेलने के लिए। अब है सवाल नंबर तीन, क्या Sunscreen हमें घर में भी लगाना चाहिए? जी हाँ, बिल्कुल Sunscreen को हम घर में भी लगाएंगे। सूरज की किरणों से दो तरह की किरणें निकलती है, यूवीए और यूवीबी। एक किरण तो वह होती है जो हमारे स्किन को ऊपरी सतह को बर्न करती है और उस पर टैनिंग लाती है, और दूसरी वह होती है जो स्किन को अंदर से जलाती है और बहुत गहरे दाग छोड़ देती है। अब है सवाल नंबर चार, Sunscreen हमें दिन भर में कितनी बार लगाना चाहिए? अगर आप हर रोज़ ऑफिस के काम से बाहर जाते हो, बहुत देर तक धूप के संपर्क में आते हो, तो आपको हर छः से आठ घंटे के बाद Sunscreen लगाना चाहिए। अगर आप कम जाते हो तो भी आपको Sunscreen तो लगाना होगा ही और एक बार में काम चल सकता है। सिक्स टू एट आवर के बाद किसी भी Sunscreen का उतना ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ता है। अब सवाल है कि हमें किस तरह के Sunscreen का यूज़ करना चाहिए। आज मैं आपको बताऊंगी कि ऐसे कौन से पांच Sunscreen है जो आप यूज़ कर सकते हो और जिनका बहुत इफ़ेक्टिव रिजल्ट आपको मिलेगा। लेकिन उससे पहले यह जान लेते हैं कि हमें किस तरह के Sunscreen का उपयोग करना चाहिए और कैसे प्लेस में करना चाहिए। यदि आप घर के अंदर रहते हैं, आपके घर में हल्की फुल्की धूप आती है या फिर आप कम धूप में निकलते हो तो आपको कम से कम एस पी एफ फिफ्टीन लगाना होगा। लेकिन अगर आप बहुत तेज़ धूप में निकल रहे हो, आपको बार-बार ऑफिस के लिए या किसी भी काम के लिए धूप के संपर्क में बार-बार आना पड़ रहा है, तो आपको एस पी एफ फिफ्टी लगाना होगा, नहीं तो आपको sun tan होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं।
अगर आप sun tan या फिर इससे बचाव नहीं करोगे तो बहुत जल्दी आपके स्किन पर रिंकल्स आ जाएंगे और धूप के वजह से कई तरह की खतरनाक बीमारी होने के भी चांसेस रहते हैं। तो उनसे बचाव के लिए हमें Sunscreen का यूज ज़रूर करना चाहिए। अब सवाल है कि Sunscreen हमें कब लगाना चाहिए? तो जब भी आप धूप में निकलने वाले हो, 15 से 20 मिनट पहले ही आपको Sunscreen को लगा लेना है, अदरवाइज़ यह इफ़ेक्टिव नहीं होगा और आपको sun tan होने के चांसेस हो सकते हैं। चलिए अब जान लेते हैं कि वो कौन से पांच Sunscreen हैं जिनको हम यूज़ करके इस summer सीजन में अपने आप को सनबर्न से, sun tan से बचा सकते हैं। नंबर वन है लासील्ड का Sunscreen. यह रेडियंस स्किन देता है, यूथफुल स्किन देता है। इसके अंदर एस पी एफ फोर्टी है और P A plus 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 है। यह all skin types के लिए है। इसके अंदर U V A and U V B दोनों ही तरह के प्रोटेक्शन है। यह किसी तरह का इरिटेशन या ब्रेकआउट नहीं करता है और यह हमारी स्किन को इम्प्रूव करता है और साथ ही हाइड्रेट भी रखता है। यह हमारी पोर्स को क्लोज नहीं करता है, साथ ही इसके अंदर कोई हार्मफुल केमिकल नहीं है और यह डर्मेटोलॉजिकल टेस्टेड भी है। लासील्ड का यह Sunscreen मैट फिनिश देता है, कोई वाइट कास्ट नहीं छोड़ता है, वाटर रेसिस्टेंट है और यह स्वेट प्रूफ और ऑयल फ्री भी है। नंबर टू पे एक्वालॉजिका का यह Sunscreen है जो अभी काफ़ी वायरल है और लोगों के बीच बहुत ज़्यादा फेमस है। यह कोई वाइट कास्ट नहीं देता है और इसके अंदर इतने अच्छे गुण हैं, इतना अच्छा ये रिजल्ट देता है कि लोग इसे अभी बहुत ज़्यादा पसंद कर रहे हैं। यह ग्लो प्लस डुई Sunscreen है जो एस पी एफ फिफ्टी के साथ P A plus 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 for U V A and U V B के साथ है, जो ब्लू लाइट प्रोटेक्शन देता है, फ्रेगरेंस फ्री है, कलर फ्री है और ग्लोइंग और वेल प्रोटेक्टेड स्किन देता है। वाटर लाइट फार्मूला के साथ एक्वालॉजिका का यह sunscreen glow plus dewy sunscreen है जो बिल्कुल नॉन स्टिकी है। डॉक्टर सेठ का यह Sunscreen अधिकतर लोगों की पहली पसंद है क्योंकि इसके अंदर है two percent vitamin C, one percent hyaluronic acid, one percent ceramide, minerals and organic filters हैं इसके अंदर। यह एस पी एफ फिफ्टी के साथ P A plus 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 है। एंटी पॉल्यूशन और एंटी विजिबल लाइट से हमें बचाता है और यह Sunscreen आप अपनी पहली पसंद बना सकते हो। इसे लगाने के बाद आपकी स्किन बिल्कुल हाइड्रेट रहेगी, साथ ही यह स्किन के नेचुरल मॉइस्चराइज़र को मेंटेन करने का काम करता है। अधिकतर लोग इस Sunscreen को लगाना पसंद करते हैं। यह Sunscreen किसी भी तरह की वाइट कास्ट नहीं देती है, बहुत आसानी से आपके स्किन में एब्जॉर्ब हो जाती है।
और बहुत अच्छा सा मॉइस्चराइज करने का काम करती है। तो आप इस Sunscreen को एक बार ट्राई करके देख सकते हो। नेक्स्ट Sunscreen है मिनिमलिस्ट का क्रीम बेस्ड Sunscreen, जो कोई वाइट कास्ट नहीं देता है, एस पी एफ फिफ्टी के साथ है, साथ ही P A plus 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 है और इसके अंदर मल्टी विटामिन्स हैं और ब्रॉड स्पेक्ट्रम में यह यूज़ होता है। एक्ने के लिए भी यह सेफ है, साथ ही यह यूनिसेक्स के लिए यूज़ होता है। मिनिमलिस्ट का यह Sunscreen all skin types के लिए है। इसे लगाने के बाद किसी भी तरह की इरिटेशन नहीं होती है, साथ ही यह फ्रेगरेंस फ्री भी है। अब मैं आज का लास्ट Sunscreen बताने वाली हूँ, लेकिन उससे पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट कर दूँ कि अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ उसको सब्सक्राइब कर लो। तो नंबर फिफ्थ Sunscreen है द डर्माको का pro minimising prime cream sunscreen, जो एस पी एफ फिफ्टी के साथ है, साथ ही P A plus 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 है। यह पोर्स के साइज को रिड्यूस करता है, ऑयल को कंट्रोल करता है, किसी भी तरह का वाइट कास्ट नहीं देता है, साथ ही यह नेचुरल फिनिश देने का काम करता है। यह सेफ और इफ़ेक्टिव फार्मूला के साथ है, तो आप इस Sunscreen को लगाकर ट्राई कर सकते हो। यह बहुत अच्छे से हमें सनबर्न, sun tan से प्रोटेक्ट करता है। डर्माको का यह Sunscreen all skin types के लिए है, तो मैं तो बिल्कुल नहीं भूलती हूँ summer में Sunscreen को लगाना, या फिर विंटर में भी मैं Sunscreen को स्किप नहीं करती हूँ। जब भी मैं धूप में जाती हूँ तो Sunscreen ज़रूर लगाती हूँ, और हाँ, अगर धूप घर के अंदर आ रही है तब भी मैं Sunscreen का इस्तेमाल ज़रूर करती हूँ। तो आप भी Sunscreen का इस्तेमाल कीजिए और अपने स्किन टोन को मेंटेन रखिए, sun tan से, सनबर्न से अपने आप को प्रोटेक्ट करके रखिए। फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लेकिन हाँ, जाने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लो और हमारी इस ब्यूटीफुल फैंटास्टिक फैमिली का हिस्सा बन जाओ। यह बिल्कुल फ्री भी है और बहुत आसान भी है, तो जल्दी से बन जाइए और इसी तरह के और भी वीडियोस देखते रहिए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye. Thanks for watching my channel.